हेलो वीवर्स, आज की वीडियो में हम घटाना के भाषिक यानी कि इबारती प्रश्नों को हल करना सीखेंगे और इस श्रृंखला में हम थोड़े कठिन प्रश्नों का अभ्यास करेंगे। शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, प्रश्न को आप बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा तभी आपको प्रश्न में क्या करना है ये समझ में आएगा। तो पहला प्रश्न है, एक जंगल में आठ सौ छप्पन पेड़ थे जिसमें से अट्ठासी पेड़ काट दिए गए, तो जंगल में कितने पेड़ बचे? तो जनरली जो इस तरह का सवाल आता है कि कितने बचे, तो उसमें अधिकांशतः घटाना ही करना होता है। बाकी आप प्रश्न को पढ़कर अपने सेंस के आधार पर भी इसका निर्णय ले सकते हैं कि प्रश्न में हमें क्या करना है। फिलहाल इस प्रश्न में आप देखेंगे कि प्रारंभ में दिया हुआ है कि आठ सौ छप्पन पेड़ थे जिसमें से अट्ठासी पेड़ काट दिए गए। उसके बाद जो है बचे हुए पेड़ों की संख्या पूछी जा रही है। तो इस प्रश्न में हमें घटाना करना इतना तो क्लियर हो गया। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे कि जो हमारे प्रारंभिक पेड़ थे यानी कि आठ सौ छप्पन, उसको सबसे पहले हम ऊपर लिख लेते हैं। इसके बाद हम अट्ठासी के जो पेड़ काट दिए गए हैं उसके इकाई अंक यानी कि आठ को इकाई के स्थान पे यानी कि छः के नीचे लिख लेते हैं। फिर दहाई के आठ को दहाई के स्थान यानी कि पाँच के नीचे लिख लेते हैं और इसके बाद हम आठ सौ छप्पन में से अट्ठासी को घटाएंगे। तो घटाव की शुरुआत हम सबसे पहले इकाई से करते हैं, यानी कि सबसे पहले हम छः में से आठ घटाएंगे। तो चूंकि हमारा छः आठ से कम है तो यहाँ घटाव संभव नहीं है। तो क्या करेगा, यह बगल वाले दहाई अंक से एक अंक हासिल या उधार लेगा। तो एक दहाई में हमारे होते हैं दस इकाई और चूंकि छः इसके पास पहले से है इकाई पे, तो यह दोनों मिलके हो गए हमारे सोलह। तो यहाँ जो है इकाई में अब हमारा सोलह है, तो हम सोलह में से आठ को घटा सकते हैं। सोलह के लिए हम सबसे पहले सोलह लाइन खींच लेते हैं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। अब इसमें से हमें आठ घटाना है तो आठ लाइनों को हम काट देते हैं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। और बची हुई लाइनों को हम गिन लेते हैं कि कुल कितनी लाइनें बची। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, यानी कि सोलह में से आठ घटाने के बाद क्या आया? आठ। तो इस आठ को हम इकाई के स्थान पे लिख देते हैं। इसके बाद जो हमारा दहाई अंक था, यहाँ अब पाँच ना रह करके एक कम हो गया, तो यहाँ अब नया मान इसका हो गया चार। तो अब हम चार में से आठ को घटाएंगे, लेकिन यहाँ भी वही समस्या है, क्योंकि चार हमारी क्या है, आठ से छोटी है, तो यह चार आठ से नहीं घटेगा, तो यह बगल वाले अंक यानी कि हज़ार से एक अंक, सॉरी सैकड़ा से एक अंक हासिल लेगा। तो एक सैकड़ा में हमारे होते हैं दस दहाई, और चूँकि चार दहाई पहले से है तो दोनों को जोड़ने के बाद ये हो जाते हैं चौदह। तो अब हम चौदह में से आठ को घटा सकते हैं। तो सबसे पहले हम चौदह के लिए खींच लेते हैं चौदह लाइन। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। और इसमें से हमें आठ घटाना है, तो आठ लाइनों को हम काट देते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। और बची हुई लाइनों को खींच के गिन के हम नीचे लिख देते हैं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, यानी कि चौदह में से आठ घटाने के बाद क्या आया? छः। तो इसको हम दहाई के स्थान पे लिख देंगे। इसके बाद जो सैकड़ा का अंक था यहाँ हमारा आठ, तो यहाँ चूँकि एक अंक हासिल दिया गया था तो आठ से एक कम होके यहाँ कितना बच गया? सात। तो अब यहाँ हम देखेंगे कि सात में नीचे सैकड़ा में कोई अंक नहीं घटाने के लिए, तो ये सात हमारा वैसे का ही वैसा यहाँ उतर जाएगा। तो इस प्रकार जो हमारा प्रश्न था कि आठ सौ छप्पन पेड़ में से अट्ठासी पेड़ काटने के बाद कितने पेड़ बचे, तो इसका उत्तर हम क्या बताएंगे? सात सौ अड़सठ पेड़ बचे। आइए एक और उदाहरण से ghatav के इस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, एक गांव के 6432 लोगों में से आठ सौ चौंसठ लोग बाहर चले गए तो गांव में कितने लोग बचे। तो यहाँ भी आप समझ सकते हैं कि यहाँ हमें क्या करना है, घटाना है। तो यह निर्णय लेने के लिए कि प्रश्न में क्या करना है, प्रश्न को आप भली भांति एक बार दो बार पढ़िए तो आपको खुद ब खुद समझ में आएगा कि प्रश्न में हमें क्या करना है। फिलहाल इस प्रश्न में भी हमें घटाना ही है। तो जो हमारी प्रारंभिक गांव की संख्या है यानी कि 6432, इसको हम सबसे ऊपर लिखते हैं। इसके बाद जो लोग बाहर चले गए हैं उनकी संख्या को लिखेंगे। तो इसमें सबसे पहले हमारा इकाई में चार है, तो इकाई के चार को हम इकाई के स्थान पे यानी कि दो के नीचे लिखेंगे। फिर हमारा दहाई में छः है, तो इस छः को हम तीन के नीचे दहाई के स्थान पे लिख लेंगे। और इसके बाद सैकड़ा में हमारा आठ है, तो इस आठ को हम सैकड़ा के स्थान यानी कि चार के नीचे लिख लेते हैं। इसके बाद हम छः हज़ार चार सौ बत्तीस में से आठ सौ चौंसठ को घटाएंगे। तो सबसे पहले हम इकाई से घटाना शुरू करेंगे। तो चूंकि ऊपर हमारा दो है और नीचे चार है, तो दो में से चार नहीं जाएगा, तो यह बगल वाली संख्या से हासिल लेगा। तो दो चूंकि पहले है इसके पास है और इसे एक हासिल मिल गया, तो यह हो गया बारह। तो अब हम बारह में से चार को घटा सकते हैं। तो सबसे पहले हम बारह के लिए खींच लेते हैं बारह लाइन। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। और इसमें से हमें चार घटाना है, तो चार लाइनों को हम काट देते हैं। एक, दो, तीन, चार। और इसके बाद हम बची हुई लाइनों को गिन लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, यानी कि बारह में से चार घटाने के बाद क्या आएगा, आठ। तो इस आठ को हम इकाई के स्थान पे लिख देते हैं। अब दहाई में जो हमारा ये तीन था, क्योंकि इसमें से एक अंक हासिल निकल गया, तो अब यहाँ इसका नया मान क्या हो जाएगा, एक कम यानी कि दो हो जाएगा। तो यहाँ हमने दो लिख दिया। अब हम दहाई में से दहाई के अंक को घटाएंगे। तो चूंकि ऊपर हमारा दो है और नीचे छः है, तो दो में से छः ghatav संभव नहीं है। तो हम क्या करेंगे, बगल वाले अंक यानी कि सैकड़ा से एक अंक हासिल लेंगे। तो एक सैकड़ा में हमारे होते हैं दस दहाई और दो दहाई पहले से है तो ये कुल मिल के हो गए बारह दहाई। तो अब बारह में से हम यहाँ छः को घटा सकते हैं। तो सबसे पहले अब हम इस बारह के लिए खींच लेते हैं बारह लाइन। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। और इसमें से हमें छः घटाना है तो छः लाइनों को हम काट देते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। और बची हुई लाइनों को हम गिन लेते हैं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। यानी कि बारह में से छः घटाने के बाद क्या आएगा? छः। तो इस छः को हम दहाई के स्थान पे लिख देते हैं। इसके बाद हम सैकड़ा में देखेंगे तो यहाँ हमारा चार था, लेकिन चार में से चूंकि एक अंक हासिल निकल गया, एक कम हो गया, तो यहाँ जो चार के स्थान पे एक कम यानी कि नया मान क्या हो गया इसका? तीन। तो यहाँ हम तीन ले लेते हैं। अब हम सैकड़ा में से सैकड़ा घटाएंगे। तो सैकड़ा में चूंकि ऊपर हमारा तीन है और नीचे आठ है, तो तीन हमारा आठ से कम होने की वजह से ghatav संभव नहीं है। तो यहाँ भी हम क्या करेंगे, बगल वाले अंक यानी कि हज़ार से हासिल लेंगे। तो चूंकि एक हज़ार में होते हैं हमारे दस सैकड़ा और सैकड़ा में पहले से मान तीन है, तो अब सैकड़ा में कुल कितनी संख्या हो गई या मान हो गया तेरह। तो अब हम तेरह में से आठ को घटा सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस तेरह के लिए खींच लेते हैं तेरह लाइन। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। और इसमें से हमें आठ घटाना है तो आठ लाइनों को हम काट देते हैं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। अब हम बची हुई लाइनों को गिन लेते हैं, कितनी लाइनें बची। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, यानी कि तेरह में से आठ घटाने के बाद कितना आएगा? पाँच। तो इस पाँच को हम सैकड़ा के स्थान पे लिख लेते हैं। इसके बाद हम हज़ार का मान पे आते हैं। तो हज़ार में चूँकि यहाँ छः है और छः में से एक हासिल निकल गया था, तो अब यहाँ छः में से एक कम हो जाएगा और इसका नया मान कितना हो जाएगा? पाँच। तो यहाँ हम इसका नया मान ऊपर पाँच लिख देते हैं। और चूँकि यहाँ नीचे हज़ार में घटाने के लिए कोई अंक नहीं है, तो जब कोई अंक नहीं है तो इस पाँच को हम क्या करेंगे, वैसे का वैसे यहाँ हज़ार के स्थान पे उतार देंगे। तो ये हमारा ghatav कंप्लीट हो गया। तो इस प्रकार जो हमारा प्रश्न था कि छः हज़ार चार सौ बत्तीस लोगों में से आठ सौ चौंसठ लोग चले जाने के बाद गांव में कितने लोग बचे, तो इसका उत्तर हमारा क्या आया, पाँच हज़ार पाँच सौ अड़सठ। तो इस प्रकार हम ghatav को करते हैं। तो आशा करता हूँ कि ghatav का ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया हो और आपको फ़ायदा हुआ हो। अगर समझ में आया है तो ये एक अभ्यास प्रश्न है, इसका उत्तर आप कमेंट में ज़रूर दें। प्रश्न है, मनोहर के पास 432 सिक्के थे, जिसमें से अंठावन सिक्के रास्ते में गिर गए, तो मनोहर के पास कितने सिक्के बचे? तो प्रश्न आपने देख लिया है, इसका उत्तर आप कमेंट में अवश्य दें। बाकी अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। वीडियो बहुत मेहनत से हम बनाते हैं, इसलिए प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।